नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे बहुत ही जरूरी और खास चीज के बारे में जिसको करने से आपके जीवन में धन, सुख और समृद्धि खुद ही आकर्षित होती है। धन प्राप्ति के नए नए रास्ते आपके जीवन में खुलते हैं, क्योंकि जब भी आपकी एनर्जी बदलती है, नेगेटिव से पॉजिटिव होती है, तो खुद ही सुख और समृद्धि आपके जीवन में आकर्षित होनी शुरू हो जाती है। किंतु इसके पीछे का रहस्य क्या है और किस तरह ये कार्य करता है, आपको इसके बारे में भी पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरह से आपको ये करना है, इस उपाय के कितने ज्यादा लाभ आपको अपने जीवन में देखने को मिलते हैं। इसलिए इस वीडियो में बताई गई सभी बातों को बिल्कुल ध्यान से समझकर आप इसका अवश्य लाभ उठाएं, क्योंकि जब भी आप इस उपाय को इस्तेमाल कर हैं तो खुद ही एक ही दिन में आपको इसके नतीजे भी दिखने शुरू हो जाते हैं। इतना ज्यादा प्रभावशाली ये उपाय समझा जाता है। दोस्तों, शनिवार का दिन बहुत खास होता है, क्योंकि इस दिन टोने टोटके किए भी जाते हैं और उनसे छुटकारा पाने के उपाय भी किए जाते हैं। तो इस दिन आप कैसे सुरक्षित रहे ये मायने रखता है, और जब भी कुछ करें अपने अच्छे के लिए करें। तो आइए चलिए इस बारे में जानते हैं। सबसे पहली बात, जब शनिदेव महाराज की पीड़ाएं परेशान करती हैं तो चारों तरफ से परेशानियां आती हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक आप उलझते चले जाते हैं। और जब शनि अपना रंग दिखाते हैं तो आपके जीवन की परिस्थिति का होती है। पारिवारिक जीवन में मतभेद, माता-पिता के स्वास्थ्य पर कष्ट, आपका करियर रोजगार एकदम से खत्म हो जाए, तो ये है दंडाधिकारी का दंड देने का तरीका। कैसे इससे बाहर निकलें, कैसे उनको मनाएं। एक बात हमेशा याद रखिए कि घर के मुख्य दरवाजे पर आपको गंगाजल रोज ही डालना है। गंगाजल नहीं है तो तांबे के किसी पात्र में या बर्तन में रात में ही जल भर कर रख लें और सुबह सुबह डाल दो चार बूंद अपने मुख्य दरवाजे पर। किंतु शनिवार के दिन क्या करना है, आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, आप जब घर के मुख्य दरवाजे की सफाई करवाते होंगे, झाड़ू लगाते होंगे, धुलवाते होंगे, तो आपको शनिवार के दिन पहले झाड़ू ना लगाकर पहले पानी डालना है। अगर पानी डालने की व्यवस्था नहीं है तब दो चार बूंद छींटे डाल दें और फिर सफाई करवाएं। पानी डालने से क्या होता है, जो अतृप्त आत्माएं हैं वो शांत हो जाएंगी, आपके जीवन की मुश्किलें आपको परेशान नहीं करेंगी। तो ये उपाय अवश्य करें। और दूसरी बात, जब हम घर की सफाई करवाते हैं, झाड़ू पोछा लगवाते हैं, तब पोछे वाले पानी में नमक या फिर फिटकरी डालकर ही पोछा लगवाएं। फिटकरी कैसे डालेंगे? जो डली वाला फिटकरी होता है वो आप एक डली ले लें, पोछे के पानी में एक बार घुमा लें।
मग में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें घुमा लें, फिटकरी उठाकर रख लें और जो पानी है उसको पोछे के पानी में मिला दें। तो इस तरह से आप उस पानी से लगवाएं या फिर एक नमक डालकर पोछा लगवाएं। आपके पूरे घर पर किसी भी तरह का कोई जादू टोना किसी का नहीं चलेगा। आप लोग स्वस्थ, मस्त और सुरक्षित बने रहेंगे। ये बहुत सिंपल उपाय है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य यह दबाइएगा। तो शनिवार के दिन छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप बहुत सारी मुश्किलों से बाहर निकल आते हैं। शनिवार के हनुमान जी की पूजा अवश्य करें। अगर आप कर्ज में फंसे हैं, जीवन की मुश्किलें बहुत ज्यादा परेशान कर रही है, तब आप छोटा सा उपाय कीजिएगा। क्या करेंगे? अगर कर्ज में फंसे हैं तब आप शनिवार के दिन किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाकर शाम के वक्त पान का बीड़ा हनुमान जी को अर्पित करें। पान के पत्ते में आपको चूना और जर्दा नहीं डलवाना। जब ऐसा बेड़ा बनवाएंगे दुकानदार को पता होता है, नहीं तो आपको घर में बनाना है। घर में बना सकते एक पान का पत्ता लें और उस पर आप लौंग इलायची रखें, थोड़ी सी मीठी वस्तु रखें, उसका बीड़ा बनाकर हनुमान जी के चरणों में रख दें। कत्था भी डाल सकते हैं शनिवार के दिन, क्योंकि सरसों के तेल का उपाय किया जाता है। तो आइए हम विस्तार से जानते हैं कि कैसे जीवन की मुश्किलों से बाहर निकला जाए। सरसों के तेल सबसे खास उपाय ये होता है कि शनिवार के दिन एक स्टील की कटोरी में सरसों का तेल ले लें। अब इसमें अपनी छाया को देखें, फेस को देखें। अब इस तेल में उड़द दाल के वड़े बनाकर आप किसी जानवर को खिला दें, कुत्ते को खिला सकते हैं। तो इससे क्या होता है, शनिदेव महाराज का प्रकोप शांत होता है, परंतु हर किसी के लिए ये चीज संभव नहीं है। तब ऐसे में जब आपके घर में रोटियां बनती है तो सबसे पिछली जो रोटी होती है उस रोटी का महत्व होता है, क्योंकि कुत्ते के लिए पिछली रोटी ही निकाली जाती है। इस रोटी पर थोड़ा सा तेल लगा दे। रोटी पर संभव हो तो एक बूंद सरसों का तेल आगे पीछे उंगली से हल्का सा टच कीजिए। उस पर एक चुटकी काले तिल रख दे और हो तो गुड़ भी रख सकते हैं। इसके बाद अपने ऊपर से तीन बार उल्टा वार ले। या आपके घर में कोई बच्चे हैं जो अक्सर शैतानियां करते हैं, बीमार रहते हैं, नजर जल्दी लगती है या फिर किसी तरह की टेंशन है, किसी के भी सर से वार लें और ले जाकर इसको कुत्ते के सामने प्यार से दे दें। एक खास बात और भी है, शनिवार के दिन वैसे तो सरसों का तेल की नहीं बल्कि कोई भी तेल अगर आप अपने सर के बालों में लगाते हैं, दिन से लेकर रात तक देखिए, शनिवार के दिन आप कुछ करें या ना करें, आप बालों में तेल अवश्य लगाएं और संभव हो तो नाभि में लगाकर सोइए। ऐसा करने से।
भाग्य उदय होता है, जीवन की मुश्किलें कम होती हैं। आपने सुना होगा, नाभि में तेल लगाने से होंठ भी नहीं फटते हैं और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा होता है, क्योंकि नाभि पूरे शरीर का केंद्र बिंदु है। इसीलिए तो कहा जाता है कि नाभि को छेड़ो मत, तो नाभि में थोड़ा सा सरसों का तेल या कोई भी तेल लगा ले और थोड़ा सा तेल अपने सर पर, और आपके घर में जितने भी लोग हैं वो सब हल्का सा ही सही पर सर में तेल लगाकर ही सोए। शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा होती है। इनसे जुड़ी कथा भी है कि शनिदेव महाराज को जब रावण ने लंका में अपने पैरों के नीचे रखा था, तब हनुमान जी ने उनको वहां से बंधन से मुक्त कराया था। तब शनिदेव ने हनुमान जी को वरदान दिया था कि जो भी मेरी पूजा करने के बाद आपकी पूजा करेगा उन भक्तों पर हम कभी भी अपनी कुदृष्टि डालेंगे। इसलिए शनिवार के दिन जब आप शनिदेव महाराज की आराधना करते हैं तब उसके बाद हनुमान जी की आराधना अवश्य करें। इससे शनिदेव आप पर कभी नहीं होंगे। कैसे उनकी पूजा करेंगे? बहुत सिंपल है। अगर आपके घर के आसपास उनकी शिला है तो वहां पर आप पूजा कर सकते हैं। शनिदेव की आंखों में नहीं देखा जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसलिए उनकी मूर्ति की पूजा नहीं होती है। जहां शिला है वहां पूजा होती है। कहने का तात्पर्य ये है कि ऐसी मूर्ति का दर्शन ना करें जो आपकी ओर देख रही है। आपने देखा होगा शनिदेव महाराज की मूर्तियों की आंखें ऊपर की ओर देखती है। ऐसा बनाया जाता है ताकि आप पर नेगेटिव असर ना पड़े। वैसे तो पीपल के वृक्ष में एक लोटा जल अर्पित करने से भी शनिदेव महाराज शांत रहते हैं। और शनिवार की सुबह जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो एक लोटा जल में एक चुटकी काले तेल और थोड़ी सी गुड़ या मिश्री, सफेद पुष्प और एक चुटकी अक्षत लेकर जाएं और प्रेम से अर्पित करके मां लक्ष्मी को कहें कि आप मेरे साथ चलिए। और शाम के समय पीपल के नीचे सरसों के तेल का दिया दो चार दाने काली उड़द के या काले तिल के डालकर अवश्य जलाइए। और अगर जीवन में बहुत दुख हो तब शनिवार के दिन बेलपत्र का जो वृक्ष होता है उसके नीचे दो मुखाधी का दिया जला दीजिएगा, लक्ष्मी दौड़ी चली आएगी। वैसे एक और बात याद रखिएगा, जब भी शनिदेव की पूजा करें तो उसके बाद हनुमान जी की पूजा अवश्य करें, तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। और शनिदेव महाराज के अशुभ असर से बचने के शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए ताकि आपके जीवन के दुर्भाग्य से आप बाहर निकल पाए। हनुमान जी के भक्तों पर शनिदेव महाराज अशुभ असर नहीं देते। और शनि दोषों से मुक्ति के लिए आप चोला चढ़ाए। कभी कभी शनिदेव महाराज अगर कोपित हो जाए, साढ़े साती चले तो ना तो आपका व्यापार अच्छा चलेगा, ना ही जीवन में आप खुश रह पाएंगे। टेंशन और शत्रु विरोधी बढ़ जाएंगे। अगर ऐसा कुछ हो रहा है, आपको लगे कि बहुत परेशानी है, तो शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला अर्पित करें। अब ये चोला क्या होता है? चमेली का तेल या फिर घी ले लीजिए और इसमें सिंदूर।
मिक्स करके हनुमान जी के शरीर पर लगाए, उसी को कहते हैं चोला अर्पित करना। किंतु जो महिलाएं हैं वो लाल पुष्प अर्पित करें, वो हनुमान जी को स्पर्श ना करें। इस दिन हनुमान चालीसा भी पढ़ना चाहिए, उससे आपके ऊपर कृपा बरसेगी। शनिवार के दिन भूल कर भी किसी से पैसे उधार ना ले। अगर इस दिन कर्ज लेंगे तो लंबे समय तक वो कर्ज आपके पास रह जाएगा, आप उतार नहीं पाएंगे। इसलिए शनिवार के दिन कर्ज या उधार लेने से बचें। इस दिन हनुमान जी को भी खुश करने के छोटे से उपाय किए जाते हैं। जब आप शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे जो दीपक जलाते होंगे तो ये दीपक सरसों के तेल का हो और इसमें दो चार दाने काले उड़द के डाल दें। अगर आपके पास काली उड़द के दाने नहीं हैं तो काले तेल डाल दें, या हो सकता है आपके के आसपास पीपल का वृक्ष ही नहीं हो, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर दाहिने साइड आप एक दिया जला दे, सरसों के तेल का दिया जला दे। इसमें कुछ मत डालिएगा, मिट्टी का दीपक जलाना है। दीपक के नीचे आसन अवश्य दीजिएगा। आसन मतलब कुछ भी रख सकते हैं, फूलों की पंखुड़ियां, पत्ते रख सकते हैं। इसके बाद इस दीपक का मुख्य दक्षिणी दिशा की तरफ रखें। ये शाम आप पीपल के नीचे जो दीपक जलाते ये पितृदेवों के निमित्त होता है और घर के मुख्य दरवाजे के बाहर भी जलाने से वही फल मिलता है। बाद में इस दीपक को मिट्टी में कहीं दबा दीजिए या कहीं पर साइड में सुरक्षित रख दीजिए। तो इस तरह से आप शनिवार की शाम जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए शनिदेव की शरण में आ सकते हैं। आज हम आपको एक खास उपाय के बारे में भी बताएंगे। अगर आपकी नौकरी रोजगार में परेशानी है तो जो ब्राउन चना होता है उसको आपकी रात पानी में भिगो ले और शनिवार की सुबह उसको सरसों के तेल में हल्का सा में गर्म कर ले। उसमें तेल मसाला कुछ भी नहीं डालना, नमक भी नहीं डालना है और उसको थोड़ा ठंडा होने के बाद किसी भी जानवर को खिला दे। नौकरी रोजगार की परेशानी दूर हो जाएगी। तो आज हमने आपके साथ बहुत सारी बातें साझा की, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जाने से पहले अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।